लुकोहभाद डक्टर हिमोंत विश्वहर्मार विरुद्धे गोरोजी उथी से कोलियावरर हंख़त गोरब गोई बीजेपिया आमाँ दिबोने की धर्मर सार्टिपिकेट प्रस्न अर्थापन कोई से अर मंदिरोलोई कून केटिया जबो तार अनुमोटी डक्टर हिमोंत विश्वहर्माई आमाँ दिबोना लगे येने दोरे हुंकार प्रदान क्रा दिखिवलिप पागोई से हांख़त गोरब गोई ढदिरोलोई कून केटिया जबो तार अनुमोटी डक्टर हिमोंत विश्वहर्माई दिबोना लगे ये में दोरे प्रस्नों बान मिख्यपक्रा दिखिमेले पुआ गोई से राहूल गांदी भक्तिर प्रत बाधा अरुपकोई से हिमोंत विश्योकर मां सरकरे भाराद पर्खत बहुके इखन ग्रंठवा आसे यहां दिखेते कोई से भार्ण को अखन बहु की इखन गर्थवा आसे, किनु खाहन बेवस्था सल्वा गर्ण्थवा एकोने किया होई से खंग बिधान यहां गर्भ गर्ण बिधान कोई से खंग बिधान बहु करें गर्ण कोई से खंग बिधान आंधर्म लुका घृना कड़ा तु रामधर्मार भक्त भर्म नहाई, रामधर्मस कड़ is not work. अरुने लुक़ भाद घीमानी विश्दोर्मार भुरतले गरोजी उता परिलकित हुए शे. राम दुरो ये जांग चानी दुर रामधर्म कड़ ada ॐलानी लुका डो states, सब्सक्राइब कि जब 22 जन्वरी को जब अधर्णिया प्रधान मंत्री जी अयोध्या में थे तो उसी दिन अधर्णिया राहुल गांदी जी असम के गुरू महापुरु श्री मंत्र संकर देव के स्थान मंदिर में जाना चाते थे महापुरु श्री मंधर शंकर देव के प्रति अपनी भक्ती जताना चाते थे जिस दिन 22 जन्वरी को प्रधान मंत्री मौदी जी ने सभी को एलान किया कि आप जहां पर भी हो जैसे भी हो आप अपने मंदिरों में जाए उसी 22 जनवरी के दिन राहुल गांदी जी को पवित्र बॉर्डवा थान से जाने के लिए रोका गया क्यों क्यों रोका गया अगर असम के मुख्रमंत्री की अगर बात हम सुने तो असम के मुख्रमंत्री ने प्रेस के सामने मीडिया को संभोधित करते हुए 22 जनवरी से कुछ दिन पहले इन्होंने यही कहा मैं उनके शब्स मैं कहना चाहूंगा कि देखे 22 जनवरी को राहूल गांदी जी ने ये इच्छा प्रकट की कि वो सुबे बोडवा थान जाना चाते हैं लेकिन जिस समय वो जाना चाते हैं प्रधान मंत्री मोदी जी अयोधिया में प्रान पतिष्ठा के समारों में उपस्तित होंगे ये बात उचित नहीं है कि जिस समय टीवी के चैनल पे प्रधान मोदी का चित्र आए उसी समय राहूल गांदी जी का भी चित्र आए ये बात गलत है ये है आपकी धर्म के प्रतियास्ता ये ये मीडिया पे कहा है ये आपको मैं ऑथेंटिकेट कर दूँगा आपको तो मु मेरे साथ है मैं हमेशा जब भी अपनी बात रखता हूं तो सचाई से रखता हूं इमांदारी से रखता हूं मुझे अपने बात कहते हुए कोई संकोष नहीं क्योंकि मैं भी सच जो कहता हूं वो सची वानी से कहता हूं तो बस अंस मैं इसलिए मैं कहना चाओता हूं कि धर का सर्टिफेकेट क्या ये बाटिंगे मंदिर में कौन जाएगा कब जाएगा कि ये इनसे हमें हनुमती लेनी पड़ेगी क्या मंदिर जाना असम के मुख्व मंत्री के अगर सब्दों पे विश्वास रखे तो मंदिर का एक ट्यारपी बन गया है प्रानपतिष्ठा का एक ट आटा क्यों दी हमें अपने संस्कारों पे हमें अपने कड़ा लेपे चलने पर बादा क्यों दे रहा है सर जहां गैर हिंदू का प्रवेस बर्जीत है वहां गैर हिंदू कैसे जा सकता है यह मक्ता जाए सर यह पूरी जाकर दिखा गए मैं जहां सर मैं दुबारा आज याक राद देता हूं कि हमारे देश में अनेक धर्म है हमारे देश में अनेक ग्रंथ है हमारे देश में अनेक पेगंबर है लेकिन अगर शासन का ग्रंथ है तो शासन का ग्रंथ एक है वो यह सविधान है वो यह सविधान है ये सविधान ये शासन का एक ही ग्रंथ है, धर्म के अनेक ग्रंथ है, हिंदु धर्म में अनेक वेध हैं, हिंदु धर्म में अनेक उप्रिशद है, लेकिन भारत के लोगों ने शासन के लिए एक ही ग्रंथ को चुना है, वो इस सविधान को है, और इस सविधान के में आज मैं दुबारा मैं कहना चाहूंगा कि राम राज्य राम राज्य इतनी कटूता क्यों इतनी कटूता क्यों जैशी राम कहते हुए इतनी कटुता क्यों मर्यादा पुरशत्तम या राम को नमन करते हुए इनके वाणी में इतना हिंसा क्यों इतना घ्रेणा क्यों इतनी घ्रेणा क्यों है आप राम भक्त हो ही नहीं सकते अगर आप ये अंदर घ्रेणा हो आप राम भक्त हो ही नहीं सकत अगर आप दूसरे पे गोली चलाते हो आप राम भख्व होई नहीं सकते जवाब दूसरे के धर्म के अनुस्थान को अगर आप कलंकित करते हो तो हमारे लिए तो ये घ्रंथ एक ही है इस घ्रंथ में लिखा है हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व समाजवादी पंथ निर्पेक्ष लोगतंत्रात्म गनराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को समाज एक आर्थिक और राजनेतिक न्यायन विचार अभिव्यक्ति विश्वास धर्म और उपासना की स्वतंतता प्रस्तापन कोरिशे हंखत गोलव गोगे अपटरजजी दी घ्रिना थाके, आपनी राम भगता हबने वाणे को किव्णी आपनी क्यों गुली सलाए। अन्धर्म यो अइस थालक उपलूंगा कुडी आपनने के राम भगता हबने वाणे। आन धर्म और लुको घ्रिना कोड़ातू लाम और धर्म नहाए क्या लाम भक्तर धर्म नहाए। आन धर्म नुको घ्रिना कोड़ातू लाम भक्तर धर्म नहाए। आन धर्म नुको घ्रिना कोड़ातू लाम नहाए। आन धर्म नहाए। झाल